नमस्कार दोस्तों, Jai Ho Study में आपका स्वागत है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 14 मई 2023 को UPPCS Pre की प्रारंभिक परीक्षा होने वाली है। इसी के मद्देनज़र हम लोग प्रतिदिन रात 8 बजे प्रश्न और उत्तर की यह सीरीज़ देख रहे हैं, जिसमें हम लोग प्रश्न और उत्तर का विस्तृत रूप से अध्ययन कर रहे हैं। आइए बिना समय गंवाते हुए आज का हमारा पहला जो प्रश्न है वह है, आज सारे दसों प्रश्न आपके मॉडर्न हिस्ट्री से लिए गए हैं, ठीक है। तो आइए इसके बारे में हम अध्ययन करते हैं। हमारा जो आज का पहला प्रश्न है वह है कि 1632 में बिहार के पटना में किस कंपनी ने अपना कारखाना स्थापित किया है। ऑप्शन है आपका British East India Company, Dutch East India Company, पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी या फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी। हिंदी वाले अपना उत्तर इसमें सबमिट करें, इंग्लिश वाले देख लेते हैं। Which company stabilised its factory in Patna Bihar in 1632। आपके पास ऑप्शंस हैं British East India Company, Dutch East India Company, पुर्तगाली East India Company and French East India, French East India Company. तो आप दोनों लोगों ने देख लिया होगा, हिंदी और इंग्लिश वालों ने अपना उत्तर सबमिट करते रहें। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका option B, Dutch East India Company. आइए इसके बारे में देख लें। डच ईस्ट, ईस्ट इंडिया कंपनी है क्या? यह 17वीं शताब्दी की शुरुआत में कई प्रतिद्वंदी डच व्यापारी कंपनियों के सरकार निर्देशित समामेलन द्वारा स्थापित एक बड़ा निगम था और डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने ही 1632 में पटना में अपना कारखाना स्थापित किया, जो अब पटना कलेक्ट्रेट के लिए जाना जाता है। Very important. अगला प्रश्न है हमारा कि निम्नलिखित आंदोलन, आंदोलनों में से कौन सा प्रकृति में धार्मिक पुनरुत्थाना, पुनरुत्थानवादी था? अहमदिया आंदोलन, देवबंद आंदोलन, अलीगढ़ आंदोलन। या नीचे दिए कोट का उपयोग करके सही उत्तर बनाएं। केवल एक, केवल बी, केवल बी और सी, और डी क्या है? ए, बी और सी। इंग्लिश वाले इस प्रश्न का उत्तर देख लेंगे कि which one of the following movements was religious revivalist in nature, Ahmadiyya, Deoband या अलीगढ़। आपके ऑप्शन ये हैं। तो इस प्रश्न का आप लोगों ने देख के उत्तर सबमिट कर रहे होंगे, करिए। और इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन बी, देवबंद आंदोलन। आइए इसके बारे में देख लें। देवबंद आंदोलन को मुस्लिम उलेमा के बीच रूढ़िवादी तबके ने एक पुनरुत्थानवादी आंदोलन के रूप में संगठित किया था, जिसमें मुसलमानों और मुसलमानों के बीच कुरान और हदीस की शुद्ध शिक्षाओं के प्रचार और जिहाद की भावना को जिंदा रखने के दोहरे उद्देश्य के साथ यह किया गया था। तो इसका सही उत्तर क्या था? देवबंद आंदोलन।
किस आंग्ला मैसूर युद्ध और कौन से वर्ष में टीपू सुल्तान की हत्या हुई थी? यह प्रश्न सभी को आने चाहिए, नहीं आता है तो आप कहीं ना कहीं आपकी तैयारी में कमी है। सत्रह सौ बानवे तीसरा, सत्रह सौ अंठानवे तीसरा, चौथा सत्रह सौ निन्यानवे, अठारह सौ पाँच चौथा। आप एलिमिनेशन रिएक्शन की तरह, एलिमिनेशन की तरह इसे सही कर सकते हैं अगर आपको वार याद है तो आंग्ला फ्रांस की। तो Anglo Mysore war and its in which year was Tipu Sultan killed, आपके पास ये चारों ऑप्शन है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन सी सत्रह सौ निन्यानवे, क्योंकि आप जानते हैं कि चौथा मैसूर युद्ध इसी समय लड़ा गया था। दूसरे आंग्ला मैसूर युद्ध में जो 1780 से चौरासी के बीच लड़ा गया था, उनके पिता की मृत्यु टीपू सुल्तान हैदर अली की होती है और चौथे में इनकी मृत्यु होती है। किसकी? टीपू सुल्तान जी की। आइए व्याख्या देख लेते हैं। चौथा यानी सत्रह सौ निन्यानवे में गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेजली, इस समय वेलेजली थे उस समय, जिसने क्या की थी? सहायक संधि। टीपू सुल्तान ने आग्रह किया और वे फ्रांसीसियों के साथ अपने संबंध तोड़ लें और सहायक गठबंधन में प्रवेश करें, लेकिन उन्होंने इसे स्वीकार करने से इनकार कर दिया टीपू ने, और इस प्रकार चौथे आंग्ला मैसूर युद्ध शुरू हो गया और टीपू सुल्तान की मृत्यु के साथ युद्ध समाप्त हो गया, जो अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टनम को बचाने के लिए लड़, लड़ते हुए मारे गए। हैदर अली भी मारे जाते हैं द्वितीय में और ये भी। सैन्य विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था, यानी अठारह सौ सत्तावन में। कई ये आप महत्वपूर्ण प्रश्न है और सबको आ ही रहा होगा। Lord Hardinge, Lord Canning, Lord Lytton या लॉर्ड डलहौजी। ठीक है, तो इस प्रश्न का हिंदी वाले उत्तर देंगे, इंग्लिश वाले देख लें। Which was the governor general of India at the time of the mutiny, यानी अठारह सौ सत्तावन की। हार्डिंग, कैनिंग, लिटन या, तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन बी कैनिंग। यही प्रथम वायसराय भी होता है। आइए देखते हैं, सही उत्तर है लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल था और लॉर्ड कैनिंग ने अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ तक भारत के गवर्नर जनरल के रूप में कार्य किया था। ठीक है, याद रखिएगा। उस समय कौन थे? Lord Canning. निम्नलिखित में से किसने हड़प नीति की शुरुआत की? कैनिंग ने, लॉर्ड रिपन ने, डलहौजी ने या वारेन हेस्टिंग ने? वारेन हेस्टिंग प्रथम थे, आप जान ही रहे हैं। लॉर्ड डलहौजी, लॉर्ड रिपन या लॉर्ड कैनिंग। आइए इंग्लिश वाले देख लें, फिर इसकी व्याख्या करते हैं। Who among the following started the हड़प नीति? Lord Canning, Lord Ripon, Lord Dalhousie या वारेन हेस्टिंग। अठारह सौ विद्रोह का क्रांति भी यही था कि व्यक्त का सिद्धांत। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर वह है आपका ऑप्शन सी लॉर्ड डलहौजी। आइए इसकी व्याख्या देख लेते हैं।
मुख्य साधन जिसके माध्यम से लॉर्ड डलहौजी ने अपनी राज्य हड़प नीति को लागू किया था वह क्या था? हड़प नीति। हड़प नीति के तहत जब एक संरक्षित राज्य के शासक की मृत्यु एवं प्राकृतिक उत्तराधिकारी के बिना हो जाती है तो उनके राज्य को देश की सदियों पुरानी परंपरा के अनुसार दत्तक पुत्र को अपनाने की स्वीकृति नहीं थी, ठीक है। और डाल लॉर्ड डलहौजी 1848 में गवर्नर जनरल के रूप में भारत आया और लॉर्ड डलहौजी ने एक और काम क्या किया था कि अरब राज्य को हड़पने का इच्छुक था और कुशासन का आरोप लगाकर इसने अवध को भी हड़प लिया था। अगला प्रश्न है कि एंग्लो वैदिक कॉलेज की स्थापना किसने की? दयानंद सरस्वती जी ने, लाला हंसराज जी ने, आत्माराम पांडुरंग ने, महादेव गोविंद रानाडे ने। Who found the Anglo Vedic College? ये प्रश्न सबको आने चाहिए। आज के प्रश्नों की स्तर थोड़ा सिंपल है, आप सबको आने चाहिए। दयानंद सरस्वती, लाला हंसराज, आत्माराम पांडुरंग या महादेव गोविंद रानाडे। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन बी, लाला हंसराज। आइए इसकी व्याख्या देख लें। सही उत्तर लाला हंसराज है। एंग्लो वैदिक कॉलेज या स्कूलों को दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल के रूप में भी जाना जाता है। और दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूलों की स्थापना अठारह सौ छियासी में लाहौर में महात्मा हंसराज के प्रयासों से हुई थी। अगला प्रश्न है, आत्मीय सभा के संस्थापक कौन थे? यह भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, सिंपल है, सबको आना चाहिए। राजा राम मोहन राय जी, केशव चंद्र सेन जी, देवेंद्र नाथ टैगोर जी, राधा राधाकांत, राजा राधाकांत देव जी। ठीक है, हिंदी वाले इसका उत्तर देते रहें, इंग्लिश वाले देख लें। Who was the founder of Atmiya Sabha? Raja Ram Mohan Roy, Keshav Chandra Sen, Debendranath Tagore या राजा राधाकांत देव। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन राजा राम मोहन राय। महत्वपूर्ण समाज सुधारक, आइए इनके बारे में व्याख्या देख लेते हैं हम। राजा राम मोहन राय आत्मीय सभा के क्या थे? संस्थापक थे। और इन्हें किस नाम से जाना जाता था? आधुनिक भारत के पिता के नाम से या बंगाल पुनर्जागरण के पिता के नाम से भी इनको संबोधित किया जाता था। इनका जन्म 12 मई सत्रह सौ बहत्तर को बंगाल के राधानगर में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। ये एक धार्मिक और समाज सुधारक थे। उन्हें सती प्रथा को समाप्त करने में उनकी भूमिका के लिए व्यापक रूप से जाना जाता था। तो राजा राम मोहन राय के द्वारा कई महत्वपूर्ण कार्य किए गए थे। ठीक है, ये मूर्ति पूजा पर विश्वास नहीं करते थे, एकेश्वरवाद पर विश्वास करते थे। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से कि इनके नायक अब्दुल रहमान खां कहाँ से संबंध थे? अब्दुल रहमान खां कहाँ से संबंध है? बहादुरगढ़ से, फर्रुखनगर से, झज्जर से या यमुनानगर से? ये आपके चारों ऑप्शन हैं। हिंदी वाले इस प्रश्न का उत्तर देते रहेंगे। अब इंग्लिश वाले देख लें। Where was the Abdul Rahman Khan the hero of the अठारह सौ सत्तावन रिवोल्यूशन एसोसिएटेड विथ?
बहादुरगढ़, फर्रुखनगर, झज्जर या यमुनानगर। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है, आप दोनों लोग देख चुके होंगे, अपना उत्तर सबमिट करते रहें। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन सी, झज्जर। आइए इसकी व्याख्या देख लें। अब्दुल रहमान खां झज्जर के अंतिम नवाब ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया था और 23 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को अब्दुल रहमान खान को क्या हुई थी? फांसी दे दी गई थी। अठारह सौ सत्तावन के <clears throat> अगला प्रश्न है हमारा नौवां कि अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान गुरुग्राम के कलेक्टर कौन थे? Henry, sir Hely, John Marshall या डब्ल्यू फोर्ड? इंग्लिश वाले इस प्रश्न का उत्तर देखेंगे, हिंदी वाले इसका उत्तर देते रहें, आपके पास ये चारों ऑप्शन है। इंग्लिश वाले देखेंगे, who was the collectorate collector of Gurugram during the freedom struggle of 1857? Henry, sir Hely, John Marshall या डब्ल्यू फोर्ड। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन, इंग्लिश वाले देख लिए होंगे, सबमिट कर चुके होंगे आंसर, वो है आपका उत्तर ऑप्शन डी डब्ल्यू फोर्ड। आइए इसकी व्याख्या देख लेते हैं। डब्ल्यू फोर्ड सही उत्तर है। डब्ल्यू फोर्ड अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान गुरुग्राम के कलेक्टर थे। दिल्ली से बगावत की आग गुरुग्राम जिले में फैल गई जब लगभग 300 सैनिकों ने दिल्ली से गुरुग्राम की ओर कूच किया तो उन्हें स्थानीय लोगों का भरपूर समर्थन मिला। Gurgaon collector magistrate W Ford ने 12 मई को गुरुग्राम के पास एक गांव बिजवासन में विद्रोहियों को रोकने की कोशिश की, लेकिन यह क्या हुए थे? असफल। वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। अगला है कि अरिवपुरम आंदोलन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह आंदोलन कैसा था? यह दलित वर्गों और उच्च जातियों के बीच संघर्ष से पैदा हुआ एक आंदोलन था। इसकी शुरुआत ईवी रामास्वामी नायकर ने की थी। आंदोलन ने प्रसिद्ध कवि कुमारन आसन को नारायण गुरु के शिष्य के रूप में आकर्षित किया। इसमें कौन-कौन से सही हैं? आपके ऑप्शन है ए बी, बी और सी, ए बी और सी या केवल ए और सी। ये हिंदी वाले अपना उत्तर देते रहें, ये आपके ऑप्शंस हैं। इंग्लिश वाले देख लें कि consider the following statement about the Arivupuram movement. ये आपके ऑप्शन है, आप देखें, पढ़ें और उत्तर दें। ए आपका ये ऑप्शन है, थोड़ा समय दे दे रहे हैं आपको। बी आपका ये है कि रामास्वामी नायकर द्वारा ये स्टार्ट किया गया, और डी आपका नीचे है सी। ये आपके ऑप्शंस हैं A B, B C, A B C या ए सी। तो इस, इस प्रश्न का जो आपका सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन ए और सी। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर है वह है आपका ऑप्शन डी, ए और सी। आइए इसकी व्याख्या देख लेते हैं।
कि श्री नारायण गुरु धर्म परिपालन आंदोलन या अरिवुपुरम आंदोलन दलित वर्गों और उच्च जाति के बीच संघर्ष से पैदा हुआ एक धार्मिक आंदोलन का एक उदाहरण था। अतः कथन ये सही है। अरिवुपुरम आंदोलन ने प्रसिद्ध कवि कुमारन आसन को नारायण गुरु के शिष्य के रूप में आकर्षित किया। तो इस तरीके से सी ऑप्शन भी इसका सही है। तो ये दोनों ऑप्शन सही है, ए और सी सही है। अगर यह श्रेणी आपको अच्छी लग रही हो तो अधिक से अधिक अपने दोस्तों को इसको शेयर करिए और इसकी पीडीएफ हमारे channel, Telegram channel Jai Ho Study पर मौजूद है। आप वहाँ विजिट करके उसे सब्सक्राइब कर लें। वहाँ ये सभी अभी तक के जितने हुए हैं उसकी पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाती है। ठीक है, आप इसे प्रिंट निकलवा लें, आपको सही लगे या स्वयं इसको देखें। और हमारे संस्थान के द्वारा हम कई बार बता चुके हैं कि पीसीएस की टेस्ट सीरीज भी चालू है, जिसकी जानकारी के लिए आप seven nine zero five nine zero one zero one eight या nine four five three double seven five zero three nine, इन दोनों में से किसी नंबर पर व्हाट्सअप करके आप जानकारी ले सकते हैं और हमारे UPPCS Pre के टेस्ट सीरीज से ज्वाइन हो सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।